हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, आज हम गणित के उन 27 टॉपिक के ऊपर डिस्कस करने वाले, 27 प्रश्न नहीं, 27 टॉपिक के ऊपर डिस्कस करने वाले हैं, जहां से चाहे कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो, रेलवे हो, एसएससी हो, डिफेंस हो या कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो, जहां से सबसे ज्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं। और इन्हीं 27 टॉपिक को अगर आप नहीं पढ़ते हैं तो इसी कारण से आपका रिजल्ट रुक जाता है। तो घर पे आते हैं, कहते हैं भाई क्वेश्चन इतना पढ़ के गए, इतना करके गए, फिर भी हमारा रिजल्ट नहीं हुआ। यही 27 टॉपिक है जिनको अगर इस वीडियो के माध्यम से कवर कर लिया जाए, पढ़ लिया जाए, वो भी ट्रिक से, 27 क्वेश्चन नहीं 27 टॉपिक यानी 100 प्लस क्वेश्चन को अगर इन 27 टॉपिक को आप कंप्लीटली ट्रिक से करते हैं सॉल्यूशन, और अगर आप यहां से सीख कर जाते हैं तो मैथ में आपका रिजल्ट नहीं अटकेगा। ये मेरा दावा है और ये मेरा वादा भी है आपसे, क्योंकि यही 27 ऐसे टॉपिक हैं जहां से बार-बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, और आप उनको छोड़कर घर चले आते हैं। आज के बाद इस समस्या से समाधान पाइए, वो भी 100% हम शुरू करने वाले हैं गणित के ये 27 टॉपिक। बस इतना पढ़ लीजिए या सीख लीजिए, कोई भी परीक्षा हो भाई रिजल्ट की हम गारंटी देते हैं कि रिजल्ट आपका नहीं रुकेगा। अब इतना पढ़ने के बावजूद भी नहीं बनेगा तो फिर इसमें हम क्या कर सकते हैं। तो चलिए, एक बहुत ही शानदार वीडियो है, अन्य जितनी भी हमारी वीडियोस है उससे ये हटके है और थोड़ा नया है, तो उम्मीद है कि जितना ज्यादा से ज्यादा हो सके इस वीडियो को शेयर करिएगा, क्योंकि सबका साथ सबका विकास। और वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, वो तो ऑटोमेटिकली पहले ही टॉपिक से आप लाइक करना शुरू करेंगे। और चलिए बिल्कुल टाइम वेस्ट नहीं करते, इन 27 टॉपिक को दनादन एकदम सॉल्यूशन करते हैं एक बेहतर कॉन्सेप्ट के साथ, एक बेहतर ट्रिक के साथ। और आइए चलिए शुरू करते हैं। और रिजल्ट की गारंटी है अगर आप इतने टॉपिक को, क्योंकि यहीं से प्रश्न पूछे जाते हैं, आप उठाकर देख लीजिएगा प्रीवियस ईयर्स हमारे क्लास करवाने के बाद। पहले 27 टॉपिक पढ़ तो लीजिए, बाद में प्रीवियस ईयर देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। टॉपिक नंबर पहला, टाइप नहीं भाई टॉपिक है। टॉपिक पहला टॉपिक हमने बनाया है चिड़ियाघर में जो खरगोश कबूतर वाले क्वेश्चन होते हैं ना, दो पैर वाले जानवर, चार पैर वाले जानवर। अच्छा भाई पैर दो हो या चार हो, गर्दन तो एक ही होती है ना, सिर तो एक ही होता है। तो इसके ऊपर आज हम लेकर आए हैं 3 से 4 क्वेश्चन जो आपके टॉपिक 1 में हम कवर करेंगे, टॉपिक बाय टॉपिक, जैसा कि आप देख पा रहे हो ऊपर। पहला है कि एक चिड़ियाघर में चूहे और कबूतर है, चूहों के 4 पैर, कबूतरों के 2 पैर, सिरों की संख्या 90, पैरों की संख्या 224, तो कबूतरों की संख्या। देखिए आपसे पूछा गया है कबूतरों की संख्या, कबूतरों के 2 पैर होते हैं, लेकिन यहां पर हम आपको एक ट्रिक देने वाले हैं और वो ट्रिक 2 पैर वाले जानवर का नहीं होने वाला है, 4 पैर वाले जानवर का होने वाला है। 4 पैर वाले जानवर का होने वाला है, यानी इस बार यहां पर हम आपको डायरेक्ट किसका निकाल सकते हैं भाई, चूहा है और कबूतर है, तो हम डायरेक्ट निकाल सकते हैं चूहों की संख्या, चूहा यानी 4 पैर वालों की संख्या, ठीक है।
लेकिन सवाल मन में चल रहा होगा सर यहाँ तो कबूतर पूछा गया है, आप चार पैर वालों की संख्या क्यों यानी चूहों की संख्या क्यों निकाल रहे हैं? माय डियर स्टूडेंट इसलिए निकाल रहे हैं ना क्योंकि डायरेक्टली दो पैर वाले जानवरों का कोई ट्रिक नहीं होता है। तो चूहा यानी चार पैर वाले जानवर का ट्रिक होता है L Y two, L Y two minus H. L यानी लेग यानी पैर, हेड यानी सिर, एच यानी हेड। तो लेग पैरों की संख्या है 224 बटे दो माइनस हेड, सिर की संख्या है 90। हम काटेंगे तो 112 बार में, हालांकि डायरेक्टली ऐसे कटता नहीं, चलो पर कोई बात नहीं। और 112 में 90 गया भाई 22, 22 चूहे मिल गए। अब देखिएगा कि अगर चूहों की संख्या 22 मिला तो आपसे क्या पूछा गया है भाई, आपसे पूछा गया है कबूतरों की संख्या। देखिए अगर चूहों की संख्या 22 है और आपको पता है कि भाई यहाँ पर चिड़ियाघर में 90 सिर है, यानी जानवर 90 होंगे, यानी चूहा और कबूतर मिलाकर 90 होगा। तो 90 में अगर जो चूहा और कबूतर है 90 में अगर 22 घटा दे, जो 22 किसका है, चूहों की संख्या है, तो 90 में 22 गया, आपके प्रश्न के हिसाब से कबूतरों की संख्या हो गया 68, जो पहले नंबर ऑप्शन में। उम्मीद है कि एक बेहतर ट्रिक हम आपको देकर आए होंगे। L Y two minus H, सब लोग बोलिए L Y two minus H, यानी लेग को आधा करके हेड को घटा देंगे, ऐसा भी कहा जाता है बच्चों के द्वारा। तो L Y two minus H ये एक बहुत ही बेहतरीन प्रश्न था और इसी के ऊपर दो तीन क्वेश्चन और, क्योंकि एक में संतुष्टि मिलेगा नहीं, पता चला एक सीखे फिर भूल गए, तो हर एक टॉपिक बाइज टॉपिक 27 टॉपिक हम आपको कराने वाले हैं। ये तो अभी पहला टॉपिक का पहला क्वेश्चन है, पहले टॉपिक का ये दूसरा क्वेश्चन है कि एक व्यक्ति के पास कुछ मुर्गी और गाय हैं, पैरों की संख्या 140, सिरों की संख्या 48। मुर्गी, हालांकि हम डायरेक्टली गाय का निकाल सकते हैं क्योंकि फॉर्मूला गाय का होता है एल वाई टू में, मतलब चार पैर वालों का। तो पहले हम क्या करते हैं ना कि सॉल्यूशन में हम पहले गाय की संख्या निकाल लेते हैं। तो गाय की संख्या बराबर फॉर्मूला होता है L Y two minus H. अगले प्रश्न से फॉर्मूला नहीं लिखेंगे, डायरेक्ट सॉल्यूशन करेंगे। तो लेग है 140 बटे दो और पैरों की संख्या हेड यानी सिर की संख्या 48। तो यहाँ पर 70 बार में कटेगा, 70 में 48 गया भाई, गाय की संख्या है 22। आपसे पूछा गया मुर्गी की संख्या, देखिए टोटल कितने जानवर थे भाई, जितने सर उतने जानवर, तो 48 जानवर था और इन 48 में 22 गो मुर्गी गाय था, तो बाई 48 में से 22 गया, 26 मुर्गी। समझ में आ रहा है? यानी टोटल में अगर दो चार पैर वाला का घटा दीजिएगा तो दो पैर का निकल, क्योंकि दो ही टाइप का जानवर होता है, या तो दो या तो चार, तीन पैर तो पता नहीं होगा या नहीं, फिलहाल तो अभी दो और तीन के ऊपर, दो और चार के ऊपर डिस्कशन चल रहा है। ये इस टाइप के क्वेश्चन हर एक कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं। बस एक आध क्वेश्चन और उसके बाद टाइप चेंज हो जाएगा, आई मीन टॉपिक चेंज हो जाएगा। किसी स्थान पर कबूतर और हाथी खड़े हैं, यदि पैरों की संख्या 230 और सिरों की संख्या 8, तो हाथी, देखो इस बार आसान है, हाथी जबकि पता है हमें कि हाथी के चार पैर होते हैं और हाथी का पूछा ही है, फॉर्मूला लगा दीजिए एल बाई टू, लेग की संख्या 230, यानी पैर को आधा करके सिर को घटाइएगा तो चार पैर वाला जानवर निकलेगा और 115, हालांकि डायरेक्ट ऐसे कटता नहीं है पर हम काट देते हैं, ठीक है। कितना हाथी मिला भाई, 115 में 60 घटाएंगे, 55 हाथी, पहला नंबर ऑप्शन। आगे बढ़े, बिल्कुल टाइम पास नहीं करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पेड़ पर तोता और नीचे बकरियां चल रही है, सिरों की संख्या 35 तथा पैरों की संख्या 90। तोता, देखिए तोता तो डायरेक्ट नहीं निकाल सकते, बकरी निकालिए, क्यों? क्योंकि दो पैर वाला का डायरेक्ट नहीं निकाल सकते। L by two minus leg है 90, पैरों की संख्या, लेग को आधा किए, सिर को घटाए तो ये 45 बार में कटा, 45 में 35 गया भाई 10 बकरी, ठीक है। अब बकरी नहीं चाहिए भाई, तोता चाहिए। तो पहले देख लीजिए कितने सिर हैं सर, 35 सिर है यानी 35 जानवर, और 35 में 10 गो तोता है तो भाई बकरी, सॉरी 35 में 10 गो बकरी है तो तोता का एगो 25 गो, एकदम मक्खन की तरह सॉल्यूशन। समझ में आ रहा है? यस या नो? कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर है, बिल्कुल आ रहा है। तो ये पहला टॉपिक, ठीक है। तो ऐसे करके हम आपके लिए लेकर आए हैं टोटल 27 टॉपिक। देखिए अब आ गए हम लोग दूसरे टॉपिक में। दूसरा टॉपिक यूनिट डिजिट के ऊपर है, इकाई अंक के ऊपर है। एकदम बेहतर सॉल्यूशन कि भाई 16 गुने 16 गुने 36 में इकाई अंक क्या है। इकाई अंक जैसे मान लीजिए 4 5 6 7 हमने लिखा, तो ये हो गया इकाई अंक सबसे लास्ट वाला। तो इसी में पूछा गया कि भाई इसका यूनिट डिजिट क्या होगा, तो यूनिट डिजिट निकालना रहे और जब गुना में रहे ना तो अंतिम अंतिम वालों को गुना कर दीजिए। छह छक छत्तीस छक्का दो सौ सोलह, यानी सिंपल सी बात है लास्ट में यूनिट डिजिट छह बचा। कैसे? छह गुने छह गुने छह, छह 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 छक छत्तीस और छत्तीस छक्का दो सौ सोलह, यूनिट डिजिट हो गया छह। मजा आ रहा है, ठीक है। अच्छा, ये हमारा TRICKY MATH ब्रह्मास्त्र है जिसकी तलाश काफी समय से हमारे स्टूडेंट्स कर रहे थे, आ चुका है ये फ्लिपकार्ट के ऊपर, अभी ऑफर है। इसी बुक के माध्यम से हम आपको अपने चैनल पर ये जो 27 टॉपिक है ना, ऐसे ऐसे इस बुक के अंदर हजार हजार तो नहीं कह सकते, 200-300 टॉपिक्स होंगे सिर्फ 27। ये 27 टॉपिक इसी बुक से दिया गया है, अभी आप पढ़ो खुद ब खुद समझ जाओगे कि ये कितना खतरनाक बुक है। फ्लिपकार्ट पे है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, नहीं तो फिर आप हमारा एप्लीकेशन इंस्टॉल करिए DREAM CLASSES ऑफिशियल, वहां पर बुक वाले सेक्शन में जाकर बाई नाउ करिएगा ना, लगभग 200 या पौने दो सौ की ये किताब है, आपके घर पर फ्लिपकार्ट पहुंचा देगी 3 से 4 दिन में, ठीक है। मंगवाइए, कैश ऑन डिलीवरी भी अवेलेबल है। और इसमें ये देखिए TRICKY MATH ब्रह्मास्त्र, ये ट्रिक का खजाना है और ये हमने खुद लिखा है जी, रिटर्न बाय RAHUL SIR, आप देख सकते हैं हमारी फोटो लगी है, यानी ये हमारी किताब है, खुद की किताब है, खुद का DREAM CLASSES का ये पब्लिकेशन है। और इसका, इस बुक का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, अभी ऑफर चल रहा है, अभी कुरियर चार्ज कुछ नहीं है, वरना बाद में 50 रुपया कुरियर चार्ज लगेगा। इस बुक को मंगाइएगा, ऐसे ऐसे 27 नहीं कम से कम 200-250 टॉपिक होंगे इसके अंदर कम से कम। वैसे इसके अंदर लगभग सब कुछ है, आप इसके ऊपर एक वीडियो मैंने बनाई है वो देखिएगा जरूर, और इसको मंगवाइए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाल दिया फ्लिपकार्ट का, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करें।
तो भाई चार सौ इकहत्तर प्लस एक सौ सड़सठ गुने तीन सौ, अभी ऑफर है वरना पचास रुपया कुरियर चार्ज लगेगा दो तीन दिन बाद। चार सौ इकहत्तर प्लस एक सौ सड़सठ गुने तीन सौ बयालीस यूनिट डिजिट। ये देखिए है तो यूनिट डिजिट, इकाई अंक ही निकालना है, लेकिन आपने बोर्ड मास पढ़ा होगा जिसमें कहा गया है पहले काकरी पीछे भाग, तब गुना तब जोड़ घटाओ, यानी पहले गुना का काम करेंगे तो सात दूनी चौदह, क्योंकि हमें सिर्फ गुना करके कितना आएगा उससे हमको कोई मतलब नहीं, हमें यूनिट डिजिट चाहिए सबसे लास्ट वाला अंक। तो भाई इन दोनों को जब गुना करेंगे इन दोनों संख्या को, तो लास्ट में यूनिट डिजिट कितना बचेगा, सात दूनी चौदह, लास्ट में चार बचेगा। और इसको जोड़ना है यहाँ पर, तो लास्ट में किसको जोड़ेंगे, लास्ट में एक रहेगा, तो लास्ट में जो जुटकर आएगा वो यूनिट डिजिट पांच ही तो कल आएगा, यानी अंतिम अंक जो होगा वो पांच होगा। सही बात या गलत बात? तो ये यूनिट डिजिट था लास्ट बार, यूनिट डिजिट यानी इकाई अंक सबसे लास्ट वाला। यहां तक सबका क्लियर है? एक बार कमेंट बॉक्स में कमेंट डालिए यस या नो, समझ में आ रहा है सबको? अच्छा, दो तारीख को इस बुक के ऊपर ऑफर है, ये भी ध्यान रखिएगा। फ्लिपकार्ट पर और दाम घटने वाला है दो तारीख को। यहां देखिए फिर से एक सवाल आपसे पूछा गया, 1570 पर पावर 67, इसका यूनिट डिजिट क्या होगा? एक बात याद रखिएगा, जब जैसे यही है ना 1570 टू दी पावर 67, कुछ लोग क्या करते हैं, एक रूल होता है कि भाई इसमें चार से भाग देना होता है और जो रिमाइंडर होता है रिमाइंडर के को यहाँ पर रख के फिर पावर किया। लेकिन एक बात याद रखिएगा, अगर किसी संख्या के अंत में शून्य हो, यहाँ देखिए, अगर किसी संख्या के अंत में शून्य हो तो उस संख्या के ऊपर कितना भी बड़ा पावर लगा दो, चाहे इनफाइनाइट तक ही क्यों ना चल जाओ, ध्यान से सुनना हमारी बात, किसी भी संख्या के अंत में अगर शून्य हो और उस संख्या के ऊपर आप कितना भी बड़ा पावर लगा दो, ठीक है, डॉट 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 इनफाइनाइट तक, उसका यूनिट डिजिट हमेशा शून्य ही रहेगा, कोई परिवर्तन नहीं होगा। यानी हम सीधे सीधे टिक लगाएंगे। एक मिनट, किसी संख्या के अंत में अगर शून्य हो और उसके ऊपर कोई भी पावर लगा दो, एकदम इरादा नहीं बदलना, इकाई अंक जीरो होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सोलह और चार का प्रथमानुपाती। अगर ये रेशियो का टॉपिक है और आपसे अगर प्रथमानुपाती पूछे, फर्स्ट रेशियो, इस तरह से होता है रेशियो का बेसिक कॉन्सेप्ट। जब प्रथमानुपाती, तृतीयानुपाती, चतुर्थानुपाती पूछे तो ये हो गया प्रथमानुपाती, ये द्वितीयानुपाती, मध्यानुपाती, ये तृतीयानुपाती और ये चतुर्थानुपाती। उसके बाद इसके ऊपर कॉन्सेप्ट लगाया जाता है, नजदीक का नजदीक से गुना, दूर का दूर से गुना, तीन दिया रहता है, चौथा फाइंड आउट करना। लेकिन जब दो अंक डिजिट हो, दो डिजिट हो, जैसे सोलह चार, और इसमें आपसे पूछे कि प्रथमानुपाती क्या होता है, तो जब ए और बी गिवन हो और आपसे पूछे प्रथमानुपाती, तो फॉर्मूला होता है ए गुने बी।
मध्यानुपाती नहीं है ये, प्रथमानुपाती है, ध्यान से सुनो। ए गुने बी यानी सोलह गुने चार, इसका प्रथमानुपाती हो गया चौसठ आंसर। आगे बढ़े, अभी और भी इस टाइप यहाँ से भी कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं, रेलवे में, एसएससी में, तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। देखिए टॉपिक भी हमारा धीरे धीरे बढ़ रहा है, तीसरे टॉपिक की ओर हम चल चुके हैं, ठीक है, ये हमारा तीसरा टॉपिक है। और ऐसे ऐसे 27 टॉपिक पढ़ोगे तो सोचो आपके मैथ का डर जो है खत्म होगा। और इसके अंदर हमने लिखा है कि इसको पढ़ने के बाद आप कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम क्रैक कर सकते हो, क्योंकि ये हमने खुद से लिखा है इस बुक को, ठीक है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है और इस बुक में हमने ये भी मेंशन किया है कि भाई इस बुक को पढ़ने के बाद हर एक स्टूडेंट का गणित का डर जो है वो खत्म हो जाएगा, और ये वादा है मेरा, बिल्कुल लेकर देख लीजिए एक बार, ठीक है। चलिए सोलह और छत्तीस का मध्यानुपाती, अगर ए और बी दिया रहे और आपसे पूछे मध्यानुपाती, तो एक फॉर्मूला होता है मध्यानुपाती बराबर फॉर्मूला होता है अंडर रूट ए गुने बी, ठीक है, यानी अंडर रूट सोलह गुने छत्तीस। ये मध्यानुपाती का रूल है। सोलह का वर्गमूल चार और छत्तीस का वर्गमूल छः, छः चक चौबीस, यानी आपको जब मध्यानुपाती प्राप्त हुआ वो चौबीस हुआ। कैसा लग रहा है? एकदम नया कॉन्सेप्ट दे रहे हैं ना, बहुत मजा आएगा। पहले आप बढ़िए, लेकिन एक वादा करिए, जब तक 27 टॉपिक पढ़ेंगे नहीं तब तक क्लास को छोड़ेंगे नहीं। मांझी द माउंटेन मैन की तरह कि भाई जब तक 27 को तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़, क्योंकि जब तक आप 27, अभी तो लेवल थोड़ा छोटा है ना, धीरे धीरे और लेवल बढ़ेगा, और जब तक आप 27 टॉपिक पढ़ोगे नहीं ना, आपके मनी गणित का डर बिल्कुल खत्म नहीं होगा। तो बिल्कुल हमारे साथ आप बने रहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक और सवाल कि सोलह तथा चौबीस का तृतीयानुपाती। तृतीयानुपाती बराबर जब ए और बी गिवन हो और आपसे पूछे तृतीयानुपाती, ठीक है, तो एक फॉर्मूला होता है, याद रखिएगा हमेशा, ठीक है। तृतीयानुपाती, इस चीज के लिए आपको बेसिक से रेशियो पढ़ना होगा, प्लेलिस्ट में होगा हमारा। तृतीयानुपाती और फॉर्मूला होता है बी स्क्वायर बटे संजीवनी बैच अगर लीजिएगा ना तो जीरो टू एडवांस लेवल तक ये सब पढ़ पाइएगा आप हमारे एप्लीकेशन के ऊपर। बी कौन सा, ये लास्ट में है तो बी, और ये यानी चौबीस का स्क्वायर यानी चौबीस गुने, जैसे कहेंगे ना चौबीस का स्क्वायर बटे ए यानी सोलह, तो चौबीस गुने चौबीस बटे सोलह, आठ दूनी सोलह, आठ तीय चौबीस, बारह दूनी चौबीस, बारह तीय छत्तीस, ये हो गया भाई थर्टी सिक्स, ये हो गया तृतीयानुपाती। कैसा लग रहा है? एकदम मस्त नहीं? हाँ, हमारे हमारे एप्लीकेशन के थ्रू, DREAM Classes ऑफिशियल के थ्रू आप संजीवनी बैच ले सकते हैं अगर आपको मैथ को जीरो लेवल से पढ़ना हो तो। यहाँ देखिए चौथा सवाल, बहुत बेहतरीन सवाल। अब देखिए आ गया चतुर्थानुपाती, जबकि ए बी सी तीन ठो गिवन है और चतुर्थानुपाती पूछे तो आप इस फॉर्मेट पर बनाइएगा, ए अनुपात बी समानुपात सी अनुपात डी, ठीक है। अगर तीन डाटा गिवन हो, मतलब तीन नंबर सिस्टम नम, अंक दिया हुआ हो और आपसे प्रथमानुपाती, द्वितीय अनुपाती, तृतीय, चतुर्था कुछ भी पूछे तो ये वाला फॉर्मूला लगाइएगा। चतुर्था अनुपाती का मतलब ये ए होगा, ये बी होगा और ये सी होगा। ए की वैल्यू बारह, बी की वैल्यू चौदह समानुपात, सी की वैल्यू चौबीस और डी हमें चतुर्थानुपाती चाहिए तो एक्स। याद रखिएगा जब जब दो अनुपात समानुपात के रूप में रहे तो नजदीक का नजदीक से गुना, दूर का दूर से गुना, यानी बारह एक्स बराबर।
चौबीस गुने चौदह, बारह दूनी चौबीस, दो बार में कट गया, एक्स बराबर चौदह दूनी अट्ठाईस। कहाँ गया पहला नंबर ऑप्शन आपका उत्तर हो गया। समझ में आ रहा है? ये प्रथमानुपाती तृतीयानुपाती यहाँ से कई बार क्वेश्चन पूछे गए हैं कॉम्पिटेटिव एग्जाम में। तो आप बस देखो, कॉइन्स रिलेटेड रेशियो का गुरु है भाई ये, यहीं से सबसे ज्यादा प्रश्न आपके रेशियो में पूछा जाता है। एक रुपया पचास पैसा और पच्चीस पैसे के तीन सौ चौबीस सिक्के हैं। यदि सिक्के तीन चार दो, तीन चार दो के अनुपात में तो पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या। समझिए इस चीज को। आपके पास क्या गिवन है सर? हमारे पास गिवन है तीन सौ चौबीस सिक्का। ध्यान से समझिए हमारी बात, लिखने की जरूरत नहीं, ऐसे नॉर्मली मेंशन करिए। सर हमारे पास तीन सौ चौबीस है, वो क्या है? सिक्का। और कौन कौन सा सिक्का है? एक रुपया पचास पैसा और पच्चीस पैसे के तीन सौ चौबीस सिक्के हैं। यदि सिक्के तीन चार दो के अनुपात में, तो यहां भी सिक्का और यहां भी सिक्का। सर कैटेगरी दोनों मिल रहा है, बहुत अच्छी बात है, नहीं मिले तो फिर कन्वर्ट करना पड़ता है हमें। तो ये तीन सौ चौबीस सिक्का, यहाँ एक रुपया वाला तीन सिक्का, पचास पैसा वाला चार सिक्का और पच्चीस पैसा वाला दो सिक्का, चार तीन सात दो नौ, सिक्का का तुलना सिक्का से। अगर यहाँ रुपया रहता ना तो फिर समस्या आ जाती थोड़ी सी, ठीक है। तो तीन सौ चौबीस सिक्का था, रेशियो में चार तीन सात दो नौ। पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या ज्ञात करने के लिए पूछ रहा है। पच्चीस पैसा वाला सबसे लास्ट में ना, पच्चीस पैसा वाला सिक्का दो है तो दो से गुना, नौ तिया सत्ताईस, पांच और चार नौ छक चौवन, छत्तीस दूनी बहत्तर सिक्का होगा जी पच्चीस पैसा वाला। पहला नंबर ऑप्शन उत्तर हो गया। समझ में आ रहा है आप सभी को? बिल्कुल एकदम मक्खन की तरह गणित को समझ पा रहे हैं, फिर और क्या चाहिए? नहीं तो सोचिए, जब आप चार टाइप में इतना कुछ सीख चुके हैं, तीन टाइप में आपको हम सत्ताईस टॉपिक पढ़ा देंगे, ठीक है। तीन ही टॉपिक में जब इतना सीख चुके हैं, सत्ताईस टॉपिक के बाद आप क्या क्या सीखोगे ये सोच कर देखो पहले। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा शानदार जानदार वीडियो है। सवाल कह रहे हैं पचास पैसा, पच्चीस पैसा और दस पैसे के दो सौ चालीस सिक्के, यदि सिक्के पाँच तीन एक के अनुपात में, भाई सिक्का संख्या में दो सौ चालीस है, रेशियो में पाँच तीन एक के अनुपात में है, यानी ये ये भी सिक्का और ये भी सिक्का, अगर कैटेगरी सेम है तो फिर कोई दिक्कत नहीं। पाँच तीन आठ और एक नौ। क्यों डायरेक्ट करें? क्योंकि सर ये भी सिक्का है और ये भी सिक्का है ना, तो जो दिया है उसका तुलना उसी के साथ तो कर ही रहे, टोटल का तुलना टोटल से। और सवाल कह रहा है तो पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या बताइए, पचास पैसा पच्चीस पैसा, पच्चीस पैसा बीच में है तो यहाँ ये हो गया पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या। तीन तिया नौ, तीन ही अट्ठी चौबीस, अस्सी सिक्का होगा जी, बी नंबर ऑप्शन। पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या आपको प्राप्त हुआ अस्सी। ये क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर दस सेकंड के लिए हम रखते हैं, उत्तर देने की कोशिश करिए आप लोग, पॉसिबल है या नहीं तो फिर तो हम है ही नहीं, फिर तो हम है ही इस प्रश्न का सॉल्यूशन करने के लिए। सवाल देखिए, बहुत बेहतरीन सवाल।
सवाल कह रहा है कि तीन सौ बहत्तर सिक्के एक रुपया पचास पैसा और पच्चीस पैसे के सिक्कों के रूप में इनकी संख्या, ठीक है, तेरह ग्यारह और सात के अनुपात में है। देखो यहाँ पर तीन सौ बहत्तर सिक्के हैं, रुपया नहीं दिया हुआ है, सिक्का ही दिया हुआ है, तो तेरह ग्यारह चौबीस सात इकतीस, सही बात। तो सिक्का का तुलना सिक्का से, रुपया रहे तब तो कम कन्वर्ट हम करें, लेकिन कन्वर्ट करने का समस्या ही नहीं अभी आया है। तीन सौ बहत्तर सिक्का एक रुपया पचास पैसा और पच्चीस पैसे के सिक्कों के रूप में है, इनकी संख्या तेरह ग्यारह सात के अनुपात में है। तेरह और ग्यारह होता है चौबीस सात इकतीस, पचास पैसे के सिक्कों की संख्या पूछ रहा है, पचास पैसा का बीच में और यहाँ पर बीच में है ग्यारह, दस बार में बारह बार में ग्यारह इकतीस दूनी बासठ दस बहत्तर, बारह बार में कटेगा बारह गुने ग्यारह, सर एक सौ बत्तीस सिक्का पचास पैसा का, जो सी नंबर ऑप्शन में अवेलेबल है। यहाँ पर देखिए यूनिट चेंज करने के लिए भी आता है, यहाँ पर दे देगा सिक्का और यहाँ रेशियो दे देगा रुपया का, तो आप उसको सिक्का में कन्वर्ट करिएगा, याद रखिएगा, ठीक है, तब ज्यादा बेटर रहेगा। देखिए एक थैली में पचास पैसे एक रुपया दो रुपये के सिक्के दो तीन चार के अनुपात में, कुल राशि दो सौ चालीस रुपया हो, हाँ तो सिक्कों की कुल संख्या क्या है? देखिए भाई आपके पास दो सौ चालीस रुपया है और ये जो रेशियो है वो सिक्का का है और ये रुपया, इसी की बात हम कर रहे थे कि अगर रेशियो सिक्का रुपया में हो, रेशियो सिक्का में हो और अमाउंट रुपया में हो, आई मीन धनराशि दिया हुआ रहे, तो आपको सेम कैटेगरी बदलना पड़ेगा। ध्यान से समझिएगा, एक थैली में पचास पैसे एक रुपये और दो रुपये के सिक्के दो तीन चार के अनुपात में, यदि कुल धनराशि दो सौ चालीस, अगर कहता कि कुल सिक्का दो सौ चालीस है तो कुल सिक्कों का तुलना कुल से चार तीन सात दोनों, लेकिन नहीं, यहाँ ये जो दो सौ चालीस है वो सिक्का नहीं है, दो सौ चालीस रुपया है, यानी वो जो रेशियो है वो सिक्का का है और यहाँ जो दिया हुआ है वो धनराशि है, तो आपको कन्वर्ट करना पड़ेगा रुपया में। तो देखिएगा पचास पैसा का दो सिक्का अगर रहे तो एक रुपया बनेगा, रुपया में कन्वर्ट कर रहे हैं, एक रुपया वाला तीन सिक्का तो तीन रुपया, और दो रुपया वाला चार सिक्का तो चार दूनी आठ रुपया। देखिए रुपया का तुलना रुपया से किए, एकदम सिंपल बात है कि भाई पचास पैसा का दो सिक्का था एक रुपया, एक रुपया वाला तीन सिक्का तो तीन रुपया, दो रुपया वाला चार सिक्का तो आठ रुपया। तो सवाल कह रहा है सिक्कों की टोटल संख्या, टोटल कितना सिक्का है, समझिए इस चीज को, सिक्कों की टोटल संख्या कितनी है ये बात समझनी है हमें। तो यहाँ पर कितने सिक्के हैं, चार तीन सात दो नौ, सिक्कों की टोटल संख्या रेशियो में नौ था, नौ से गुना किए, आठ तीन और ग्यारह, दो सौ चालीस बटे बारह गुने नौ, बारह दूनी चौबीस दूनी एक सौ अस्सी सिक्का। कैसा लग रहा है, समझ में आ रहा है? यस या नो में जवाब दीजिए सब लोग।
समझ में आ रहा है? यस या नो में जवाब दीजिए। बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है ये, बहुत बेहतरीन। ये कैसे आया? ये रुपया था, हमको तुलना रुपया से ही करना है। सिक्का के बारे में पूछा तो चार तीन सात दो नौ सिक्का है, नौ से गुना किए, एकदम सिंपल मेथड। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, टॉपिक पांच, एकदम बेहतरीन सवाल। चार टॉपिक कंप्लीट हो चुका है, सत्ताईस टॉपिक हमें कंप्लीट करना है एकदम जीरो टू एडवांस लेवल तक। समझ में आ रहा है? हाँ, एक बार बना के देखिए, बनेगा आपसे। ये परसेंटेज का टॉपिक हो गया। सवाल कह रहा है कि पांच रुपए के छह की दर से केले खरीदकर छह रुपए के पांच की दर से बेचने पर कितना परसेंट। ऐसे प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं। रुपया वस्तु, रुपया वस्तु, ये ट्रिक है इसका, समझिए इस चीज को। पांच रुपया में छह केला खरीदकर छह रुपया में पांच केला बेच रहा है, या ऐसे कि पांच रुपए में छह की दर से खरीदकर छह रुपए में पांच की दर से बेच रहा है। तो पहले रुपया फिर वस्तु, फिर रुपया फिर वस्तु, आया ना? तो यही ट्रिक है, रुपया वस्तु रुपया वस्तु। नजदीक का, सॉरी, नजदीक का नजदीक से गुना, दूर का दूर से गुना, पांच पचे पच्चीस और छः छक्का छत्तीस। तो जो पहले आ जाए वो हो गया क्रय मूल्य, क्योंकि भाई पहले वस्तु को खरीदा जाता है बाद में बेचा जाता है। तो जो पहले दिखे वो क्रय मूल्य, चाहे वो बड़ा हो छोटा उससे मतलब नहीं है। पांच रुपए में छह की दर से, छह रुपए में पांच की दर से बेच रहा है, तो नजदीक का नजदीक से गुना, दूर का दूर से गुना, पांच पचे पच्चीस, छह छह पच्चीस वाला सामान छत्तीस में बिका, कितना का लाभ हुआ सर? ग्यारह का लाभ हुआ। पच्चीस वाला छत्तीस में बिकेगा, लाभ होगा ग्यारह का। प्रतिशत लाभ बराबर लाभ गुने सौ, और जब ग्यारह का लाभ हुआ यानी क्रय मूल्य पच्चीस हो गया, पच्चीस चक सौ, चार बार में ग्यारह चक चौवालीस प्रतिशत का लाभ। और सी नंबर ऑप्शन कैसा लगा, ट्रिक कैसा लगा जल्दी बताइए, आ रहा है समझ में? नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए हम देते हैं, दस सेकंड का समय है, जल्दी बताइए, बताइए जल्दी। बहुत बेहतरीन सवाल, ऐसे प्रश्न तो एग्जाम में नहीं आएगा तो भाई उस एग्जाम का कोई वजूद ही नहीं रहेगा। ऐसे प्रश्न कई बार पूछे गए हैं एग्जाम में। कबीर दस रुपए में ग्यारह की दर से पेंसिल खरीदता है और ग्यारह रुपए के दर, ग्यारह रुपए में दस की दर से उन्हें बेचता है, तो उसको कितने प्रतिशत का लाभ या हानि हुआ? देखो दस रुपए में ग्यारह खरीद कर ग्यारह रुपए में दस के दर से बेचा, नजदीक का नजदीक से गुना, दर दूर का दूर से गुना, दस गुने दस सौ, ये हो गया क्रय मूल्य, और ग्यारह गुने ग्यारह एक सौ इक्कीस, ये हो गया विक्रय मूल्य। क्योंकि हम पहले बोले पहले वस्तु को खरीदा जाता है बाद में बेचा। सौ वाला एक सौ इक्कीस में बिका, मैंने बोला था कि अगर सौ से तुलना करना हो तो डायरेक्ट प्रतिशत लाभ बोल सकते हैं। सौ वाला एक सौ इक्कीस में बिका भाई इक्कीस परसेंट का लाभ, ठीक है, इक्कीस प्रतिशत का क्या हुआ लाभ हुआ, क्योंकि 100 से डायरेक्ट कंपैरिजन हम कर सकते हैं। 100 वाली वस्तु अगर 121 में बिके यानी 21% का प्रॉफिट हो गया, ये एकदम क्लियर है। सबको कहिए समझ में आ रहा है यहाँ तक? यस या नो में जवाब दो सब लोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सवाल है बहुत बेहतरीन सवाल, एक बार फिर से वही क्वेश्चन है, बस उसी को दोहरा रहे हैं, वो भी अच्छे ढंग से। सवाल कह रहा है कि पंद्रह रुपये में छह की दर से पेंसिल खरीदता है और पांच रुपए में चार की दर से बेचता है, कितने प्रतिशत का लाभ? यानी खरीदा पंद्रह में, पंद्रह रुपए में छह की दर से पेंसिल खरीदकर पांच रुपए में चार के दर से पेंसिल को बेच दिया। सिंपल सी बात है, नजदीक का नजदीक से गुना, दूर का दूर से गुना, पंद्रह चक साठ, छः पचे तीस। सिंपल समझिएगा कि भाई साठ वाला सामान तीस में बिका, साठ वाला सामान तीस में बिका, यानी फिफ्टी परसेंट का लॉस, ठीक है ना। और नहीं तो फिर आप ऐसे भी कर सकते हैं सर हानि प्रतिशत हानि। वैसे दिमाग भी लगाइए ना कि ये क्या हो गया, ये हो गया क्रय मूल्य और ये हो गया विक्रय मूल्य। तो ऑब्वियसली सिंपल सी बात है कि साठ वाली वस्तु जो है अगर तीस में बिक जाए तो नहीं कहेंगे आधा आधी हानि हो गया, यानी फिफ्टी सॉरी यानी फिफ्टी परसेंट का क्या हो गया भाई, लॉस हो गया। ठीक है, क्या हो गया, फिफ्टी परसेंट का लॉस हो गया। बात एकदम समझ में आ रहा है, कॉन्सेप्ट दे रहे हैं आज, टॉपिक बाय टॉपिक जो हम आपको पढ़ा रहे हैं ये सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए एकदम महत्वपूर्ण साबित होने वाला है। ठीक, चलिए यहां तक क्लियर है, ठीक है। तो पंद्रह इस तरह से पंद्रह रुपए में छह की दर से पेंसिल खरीदता है और पांच रुपए में चार की दर से बेचता है, तो भाई फिफ्टी परसेंट। सिंपल सोचो ना, साठ वाली वस्तु तीस में बिक जाए, आधा आधी का हानि हो गया। सवाल टॉपिक नंबर छह हम आ चुके हैं एक बार फिर से, ठीक है। एक बहुत ही बेहतरीन टॉपिक, बहुत ही शानदार टॉपिक। कह रहे हैं दो संख्याएं तीसरी संख्या से क्रमशः तीस और सत्ताईस परसेंट कम है, तो दूसरी संख्या पहली संख्या से कितना परसेंट कम है। देखिए तीन संख्याओं का जब जिक्र हो, ये profit and loss percentage include है दोनों ने, टॉपिक नंबर छठा। तीन संख्याओं का जिक्र हो तो ए बी सी, दो संख्याएं किसी तीसरी संख्या से, कंपैरिजन किससे हो रहा है भाई, तीसरी संख्या से, तो आप तीसरी संख्या को सौ परसेंट मान लीजिए।
दो संख्याएं किसी तीसरी संख्या से क्रमशः 30 और 37 परसेंट। अच्छा, क्रमशः बोले तो आगे से चलिएगा, ऐसा नहीं कि 30 कम है तो 70 और इसको तिरसठ लिख दिया ना, बिल्कुल नहीं। दो संख्याएं किसी तीसरी संख्या से, तो कंपेरिजन तीसरी से हो रहा है, तीसरी को सौ, तीसरी संख्या से क्रमशः 30 परसेंट कम होने का मतलब है ये होगा 70, और 37 परसेंट कम होने का मतलब है कि ये होगा सड़सठ। हो गया तीनों का रेशियो। चाहो तो रेशियो हटा भी, प्रतिशत हटा भी सकते हो, सीधे 70, सड़सठ और 100 लिख सकते हो। दो संख्याएं तीसरी संख्या से क्रमशः 30 और 37 परसेंट कम है। 30 कम होने का मतलब है सैंतीस, 70 और 37 कम होने का मतलब, सॉरी 37 कम है ना, तो ये तिरसठ होगा, सॉरी कितना हो जाएगा तिरसठ, क्योंकि 100 में 37 घटाइएगा ना तो आपका तिरसठ हो गया। तो कह रहे हैं दूसरी संख्या पहली संख्या से कितना कम है। देखिए सवाल कह रहा है कि भाई ये जो दूसरी संख्या है पहली संख्या से कितना प्रतिशत कम है, आप बताइए सर। दूसरी पहली है 70 और ये है तिरसठ, तो कमी कितना का हुआ, कमी हुआ 7 का, लेकिन डायरेक्ट 7% नहीं बोल देना, हाँ यही तो समस्या है इन्हें कि 70% और तिरसठ परसेंट तो 7% नहीं, ये इससे 7 कम है, लेकिन अगर प्रतिशत में कोई चीज कमी चाहिए तो ऐसे निकालिएगा सर, प्रतिशत कमी बराबर कमी गुने 100, ठीक है, और कमी हो तो नीचे बड़ा वाला रखिएगा। बात समझ में आया? प्रतिशत कमी बराबर कमी गुने 100 बटे बड़ी संख्या, या फिर ऐसे कि 7 कम है कितना में, 70 में, क्योंकि तिरसठ में तो भाई 7 अधिक हो जाता है ना ये, तो कह रहे हैं दूसरी संख्या पहली संख्या से कितना प्रतिशत कम है, तो 7 कम है, प्रतिशत कमी बराबर कमी गुने 100। अब बटे क्रयमूल हम पढ़ते हैं ना, क्रयमूल का मतलब जब कमी हो तो वो बड़ी वाली, या फिर ऐसे कहिए ना प्रतिशत कमी बराबर कमी गुने 100, और जब कमी हो तो नीचे बड़ा वाला, और जब वृद्धि हो तो नीचे छोटा वाला। फिलहाल कमी है तो कमी करेंगे। कितने परसेंट कमी है, 10% है ऑप्शन सी नंबर। ये बहुत बेहतरीन टॉपिक आपके लिए लेकर आए हैं, एक बार आप इसको पूरी क्लास आप 27 टॉपिक पढ़कर तो देखिए, जीवन भर याद रखेंगे आप हमें, जब तक सरकारी नौकरी लगने के बाद भी याद रहेंगे, इसमें भी कोई डाउट नहीं है, ठीक है। तो प्रतिशत कमी बराबर कमी गुने 100, और जब कमी हो तो नीचे बड़ा, और जब वृद्धि हो तो नीचे छोटा। इसको अगर बेसिक से पढ़ना है ना तो इस बुक को लीजिए, इस बुक में ऐसे ऐसे बहुत सारे टाइप बाय टाइप क्वेश्चन दिए, हर एक चैप्टर को, लगभग 18 चैप्टर को हमने टाइप बाय टाइप इसके अंदर नोट्स डाले विथ आंसर की, जी इसके अंदर आंसर की भी है। और साथ ही साथ इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर हमारे एप्लीकेशन DREAM CLASSES OFFICIAL के ऊपर इस बुक, बुक का लिंक डाला हुआ है, आप आराम से फ्लिपकार्ट पे जाइए, ये फ्लिपकार्ट आपको घर पे पहुंचा देगी, 3 से 4 दिन में घर पहुंच जाएगा जी, 3 से 4 दिन में ये बुक आपको फ्लिपकार्ट के थ्रू आपके घर पे पहुंच जाएगा। बहुत बेहतरीन बुक है, आप एक बार परचेज करके देखिए। प्राइस आपको 200 के अंदर ही लगेगा, 180, 190, 95 जो भी है, ऑफर वगैरह रहेगा, 2 तारीख को ऑफर है, 170-80 में ही आ जाएगा ये, ठीक है। चलिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत बेहतरीन। ऐसे ऐसे टाइप को अगर आपको कवर करना है ना तो इसी बुक से करिए, TRICKY MATH ब्रह्मा, नाम ही देखो ना भाई, TRICKY MATH ब्रह्मास्त्र, ये ब्रह्मास्त्र है आपके लिए, ठीक है। इसके अंदर ऐसे ऐसे कम से कम दो तीन सौ टाइप तो जरूर होंगे, दो तीन सौ टॉपिक। ये तो सत्ताईस ही टॉपिक पढ़ाएंगे ना, इसी से लिया गया सत्ताईस टॉपिक जी। ये जो सत्ताईस टॉपिक है ना इसी बुक से हमने लिया, और ऐसे ऐसे दो ढाई सौ टॉपिक होंगे इसके अंदर, दो ढाई तीन सौ भी हो सकता है। दो संख्याएं किसी तीसरी संख्या से क्रमशः पच्चीस प्रतिशत और बीस परसेंट कम है, तो पहली संख्या दूसरी संख्या का कितना प्रतिशत? ए बी सी। कह रहे दो संख्याएं किसी तीसरी संख्या से, तीसरी से कंपेरिजन हो रहा है तो तीसरी को मानिए सौ, किसी तीसरी संख्या से पच्चीस और बीस परसेंट कम है, तो ऐसा नहीं कि पच्चीस कम है तो इसको पचहत्तर और इसको अस्सी, नहीं, ऐसे आगे आ जाइए, पच्चीस कम है तो ये पचहत्तर होगा और बीस कम है तो ये अस्सी होगा। दो संख्याएं किसी तीसरी संख्या से क्रमशः पच्चीस परसेंट और बीस परसेंट कम है, पच्चीस कम होने का मतलब ये पचहत्तर और बीस कम होने का मतलब ये अस्सी। दूसरी संख्या पहली, पहली संख्या दूसरी संख्या का कितना प्रतिशत है? देखो आप काट भी सकते हो, पंद्रह पचे पचहत्तर, सोलह पचे अस्सी, बीस पचे सौ, कोई दिक्कत नहीं है। अब कह रहे हैं कि पहली संख्या दूसरी का, दूसरी संख्या का कितना प्रतिशत है, तो दूसरे देखो ऐसे इसको, इसको ऐसे सॉल्व करिए, कह रहे हैं पहली संख्या दूसरी संख्या का कितना प्रतिशत है, दूसरी ये है ना, तो कहेंगे दूसरी का एक्स प्रतिशत बराबर पहली संख्या, जिसमें लगा रहे उसको एक्स, उसमें एक्स लगाइए। दूसरी पहली संख्या दूसरी संख्या का कितना प्रतिशत है, तो दूसरी का एक्स प्रतिशत बराबर पहली, और पहली पंद्रह है ना तो आप पंद्रह लिख दो भाई, सबसे अच्छा, पहली का पंद्रह यानी सोलह गुने एक्स बटे सौ बराबर पंद्रह, यानी सिंपल सी बात है, चार चक सोलह, पच्चीस चक सौ, यानी ये आपका उधर हो जाएगा, नहीं तो फिर आप ऐसे कर दो ना, एक्स बराबर पच्चीस गुने पंद्रह बटे चार, ठीक है, तो पच्चीस गुने पंद्रह बटे चार करेंगे तो आप इसको काट दो, चार तिया बारह, चार सत्ते अट्ठाईस, चार पच्चीस बीस, थ्री पॉइंट सेवन फाइव, पच्चीस तिया पचहत्तर, पचहत्तर गुने तीन दशमलव सात पाँच। देखो सिंपल सी बात है कि भाई यहाँ भी पाँच है और यहाँ भी पाँच है, तो लास्ट में पाँच गुने पाँच करेंगे तो लास्ट में पच्चीस ही आएगा ना, कहाँ दिख रहा है ऑप्शन में, क्यों हम टाइम पास करें गुना करने का। ये पच्चीस गुने तीन दशमलव सात पाँच है, तो यहाँ देखो ना आप ध्यान से, एकदम मैजिक लगाओ कि भाई सर यहाँ पाँच है लास्ट में, यहाँ भी लास्ट में पाँच है, तो पाँच गुने पाँच करेगा यानी अंतिम में पच्चीस होगा, पच्चीस यानी वहाँ आपको दिख रहा है ninety three point seven five percent. Clear है यहाँ तक? बिल्कुल हंड्रेड परसेंट समझ में आ रहा है, ठीक है ना। एक बार देख लीजिए, नहीं नहीं समझ में आए तो बिल्कुल आप कमेंट करिए कि सर यहाँ समझाओ वहाँ समझाओ, बिल्कुल समझाएंगे, ठीक है। और इस बुक को एकदम मंगा लीजिए, जितना ज़्यादा हो सके उतना बेहतर रहेगा आपके लिए। ये एक बेहतरीन क्वेश्चन, शानदार, ये परसेंटेज।
हाँ बहुत बेहतरीन। कह रहे यदि किसी संख्या के 75 प्रतिशत में 75 जोड़ेंगे तो वही संख्या प्राप्त हो जाए तो वह संख्या ज्ञात करें। मान लीजिए कि भाई वो जो संख्या है वो एक्स है, ठीक है, संख्या को हमने क्या माना, एक्स माना। कह रहे यदि किसी संख्या के 75 प्रतिशत में एक्स के 75 प्रतिशत में 75 को जोड़ेंगे तो वही संख्या प्राप्त हो जाए, वही संख्या यानी एक्स प्राप्त होगा। तो कह रहे हैं वह संख्या क्या ट्राई करके देखते हैं, अगर सही होगा तो गलत बन जाएगा। एक्स गुने पचहत्तर बटे सौ प्लस पचहत्तर बराबर एक्स, वही संख्या यानी एक्स, पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस चक सौ, यानी थ्री एक्स बाई फोर बराबर, sorry three x by four plus पचहत्तर बराबर एक्स। ऐसा करते एक्स को पकड़ के इधर लेकर जाते हैं, पचहत्तर उधर, या फिर इसी को उधर लेकर चल जाते हैं, यानी x minus three x by four, कुछ नहीं किया हमने, ये थ्री एक्स बाई फोर को उधर लेकर चल गए बराबर में, बराबर ऑलरेडी इधर पचहत्तर था तो पचहत्तर रहने दिए। ये आपका चार बार में हो जाएगा four x minus three x by four is equal to seventy five. Four x में थ्री एक्स गया भाई, x by four is equal to seventy five, then x is equal to ये भाग में उधर गुना पचहत्तर दूनी डेढ़, डेढ़ दूनी तीन सौ, यानी वो वो संख्या कौन सा हो गया तीन सौ, पहला ही नंबर ऑप्शन है। तो ऐसे प्रश्न एग्जाम में आएंगे और बिल्कुल नहीं छूटेंगे, वो आपसे बन के जाएंगे, ठीक है। फिर आपको हमारी याद है, अच्छा सर ने बताया था, नहीं तो आप एक बार बनाकर देखिए। ऐसे हमने तो बहुत कम बोला, इसके अंदर लगभग दो हजार क्वेश्चन हैं, तो सोच लीजिए कितने टॉपिक्स कवर होंगे इसके ऊपर। दो हजार विथ आंसर की, हाँ दो हजार, अठारह उन्नीस सौ क्वेश्चन कंफर्म, नो डाउट, अठारह उन्नीस सौ, अब मैंने गिना नहीं है पर दो हजार के आसपास क्वेश्चन है इसके अंदर, ठीक है। ये पतला देखने में लग रहा है भाई ब्रह्मास्त्र है ये सभी का ये, ठीक है। <laughs> चलिए सातवां टॉपिक, क्या शानदार तरीके से अब सातवां टॉपिक हम आपको सॉल्व करके देंगे। सवाल कह रहा है भाई बहुत बेहतरीन ढंग से कि किसी नगर की वर्तमान जनसंख्या अट्ठारह हजार है, यदि इसमें 10 प्रतिशत वार्षिक दर से वृद्धि हो रही है तो दो वर्ष बाद, अगर ये जनसंख्या के ऊपर आधारित प्रश्न है, ये जो है वो जनसंख्या के ऊपर आधारित प्रश्न है, और ऐसे प्रश्न अगर एग्जाम में आ जाए क्या बेहतर सॉल्यूशन। नगर की वर्तमान जनसंख्या सर जी है अठारह हजार, ठीक है, गुना दस प्रतिशत वार्षिक दर से वृद्धि होने का मतलब है एक सौ दस बटे सौ, और कह रहा है दो वर्ष बाद तो दो बार कर दीजिए एक सौ दस बटे सौ, अगर तीन वर्ष बाद बोलता तो एक सौ दस बटे सौ तीन बार कर देते, अगर दस वर्ष बीस परसेंट बोलता तो एक सौ बीस बटे सौ, एक सौ बीस बटे सौ, एक सौ बीस बटे सौ, कोई फॉर्मूला का जरूरत नहीं। कह रहे हैं किसी नगर की, अब जनसंख्या से संबंधित प्रश्न नहीं छूटेगा, किसी नगर की वर्तमान जनसंख्या एक लाख अस्सी हजार है, सॉरी अठारह हजार है, जनसंख्या में दस परसेंट की दर से वृद्धि हो रही है दो वर्ष बाद, डबल जीरो से डबल जीरो डबल जीरो से डबल जीरो, ग्यारह गुने ग्यारह एक सौ इक्कीस और एक सौ इक्कीस गुने अठारह करेंगे आठ, आठ दूनी सोलह, सॉरी आठ आठ दूनी सोलह और सोलह के छः हाथ में रहा एक, आठ एक आठ एक नौ, फिर वन टू वन, तो आठ सात ग्यारह इक्कीस अठहत्तर कुछ है करके, हाँ इक्कीस अठहत्तर जीरो, इक्कीस अठहत्तर जीरो। ये एकदम मैजिक है भाई, मैजिक, ठीक है, एकदम मैजिक है, इस बात को ध्यान रखिएगा आप लोग, ठीक है। ऐसे प्रश्न एग्जाम में आएंगे, रुकेंगे भी नहीं, बिल्कुल बनेंगे। एक जीरो क्योंकि यहाँ कम दिया था ना, इसलिए हमने वहां पे एक जीरो दे दिया। आ रहा है समझ में? पक्का लॉक करते चले, आगे बढ़ते चले, बस इतना ही काफी है आपके लिए। देखिए कह रहा है सवाल, एक कस्बे की जनसंख्या सत्रह हजार नहीं एक लाख छिहत्तर हजार चार सौ है, पांच प्रतिशत वार्षिक दर से वृद्धि हो तो दो वर्ष पूर्व, देखो अगर सत्रह चौसठ डबल जीरो हो, देखो मैं कॉन्सेप्ट देता हूं, सॉल्यूशन करके आंसर लिखने का काम आपका रहा है। एक कस्बे की जनसंख्या सत्रह एक लाख छिहत्तर हजार चार सौ है, पांच प्रतिशत की दर से वृद्धि हो रही है। अगर प्रश्न पूछता दो वर्ष बाद इसकी जनसंख्या कितनी होगी, तो आप क्या करते, सत्रह चौसठ डबल जीरो गुने पांच परसेंट की वृद्धि हो रही है ना, एक सौ पांच बटे सौ गुने एक सौ पांच बटे सौ, आपका जो भी आंसर आता वो आप कर लेते, ठीक है। ये दो वर्ष मैं स्ट्रक्चर तैयार करके दे रहा हूं, लेकिन अगर इसी में जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि आपसे पूछ दिया कि दो वर्ष पहले नगर की जनसंख्या कितनी, देखिए वृद्धि भी हो रहा है पांच परसेंट की दर से और आपको दो वर्ष पहले का पूछ रहा है तो बढ़ रहा है, यानी पहले दो वर्ष पहले कम रहा होगा ना आपका जनसंख्या। तो एक छोटा सा रूल होता है सत्रह चौसठ डबल जीरो गुने, अगर दो वर्ष बाद बोले तो एक सौ पांच बटे सौ, एक सौ पांच बटे सौ, तीन वर्ष बाद बोले तो फिर से एक सौ पांच बटे सौ, लेकिन इसी क्वेश्चन को बोले दो वर्ष पहले तो कुछ नहीं करना है, सौ को ऊपर कर देना है और एक सौ पांच को नीचे कर देना है, सौ को ऊपर कर देना है और एक सौ पांच को नीचे कर देना है। ये आपका सॉल्यूशन रहा, आप कर लीजिए। अगर पॉइंट आए तो पॉइंट को हटा दीजिएगा और इन्हीं चारों में से कोई यहां से आपका आंसर निकलेगा, क्योंकि दो वर्ष पूर्व यानी दो वर्ष पहले की जनसंख्या पूछ रहे हैं, ये आपका करेक्ट उत्तर है और यहाँ से आप अपना सॉल्यूशन। अब हम दो मिनट इस पर टाइम देंगे, उससे अच्छा कि एक टॉपिक और पढ़ा देंगे आपको इस वीडियो में। यहाँ तक क्लियर है? बना लेंगे आप लोग, कर लीजिएगा। पॉइंट आए तो पॉइंट हटा दीजिए, क्योंकि जनसंख्या कभी पॉइंट में नहीं हो सकता है। साढ़े तीन आदमी, सवा चार आदमी, पौने पांच आदमी देखा है आपने? नहीं देखा है, तो नहीं हो सकता है पॉसिबल। देखो सवाल है भाई कि एक शहर की जनसंख्या में प्रति वर्ष दस प्रतिशत की वृद्धि हो रही है, वर्तमान जनसंख्या एक लाख इक्कीस हजार है दो वर्ष पहले। देखो फिर से वही सवाल, अगर दो, मैं एकदम स्ट्रक्चर तैयार कर देता हूं, बनाने का काम आपका रहा। अगर दो वर्ष बाद पूछता अगर दो वर्ष बाद पूछता तो one two one triple zero into कितना, दस का वृद्धि एक सौ दस बटे सौ गुने एक सौ दस बटे सौ। लेकिन आपसे पूछा है दो वर्ष पहले, देखो वृद्धि भी हो रहा है फिर भी दो वर्ष पहले का पूछा, तो one two one triple zero into, बस इसके अपोजिट होता है पहले वाला, सौ ऊपर कर दीजिएगा एक सौ दस बटे सौ ऊपर कर दीजिएगा और एक सौ दस नीचे। आपके मन में विचार चल रहा है सर नब्बे बटे सौ, नब्बे बटे सौ कब होता है? जब कमी होगा तब, ठीक है, हम समझ रहे हैं आपके मन में विचार चल रहा है। ये आपका रह गया एच डब्ल्यू होमवर्क, मतलब अभी बनाना है और आपको आंसर कमेंट करना है कि सर ये आंसर होगा, इसका आंसर कमेंट जरूर करिएगा आप लोग, ठीक है सर। देखो मैंने जानबूझकर छोड़ा था कि आप भी तो कुछ मेहनत करो, मैं स्ट्रक्चर तैयार करके दे रहा हूं कि ऐसे बनेगा आपका ये क्वेश्चन। सवाल है किसी नगर की वर्तमान जनसंख्या दो हज़ार है, दस प्रतिशत वार्षिक दर से वृद्धि हो रही है दो वर्ष बाद, ये तो आसान है भाई, दो हज़ार जनसंख्या है, दस की वृद्धि होने का मतलब एक सौ दस बटे सौ, फिर से एक सौ दस बटे सौ, ये दो वर्ष बाद बोले तो डबल जीरो से डबल जीरो, डबल जीरो से ग्यारह गुने ग्यारह एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस दूनी दो सौ बयालीस पर एक जीरो चौबीस सौ बीस। ये आसान क्वेश्चन था, ये एकदम मक्खन की तरह गणित था, ये नहीं। हम आगे बढ़े, देखिए टॉपिक एट, क्या शानदार टॉपिक लेकर आए भाई साहब आपके लिए, एकदम दांतों तले चने चबा दीजिएगा ऐसे टॉपिक को सीखकर। ऐसे ही प्रश्न एग्जाम में छूटते हैं और चेहरे पे थोड़ी स्माइल भी आ रही है, हाँ लग तो रहा है कि ऐसा क्वेश्चन छूट जाता था बीच बीच में, अब नहीं छूटेगा। अब समस्या से समाधान पा लीजिए, क्या कि आपके राहुल सर आ गए हैं, ठीक है। सही बात या गलत बात, ऐसे क्वेश्चन आए पहले कोष्ठ के अंदर पूर्णांक तोड़ लिए, वन प्लस, देखो कहीं पर अगर टाई टॉपिक आठ में हम घुस चुके हैं, अगर कहीं पे लिखा रहे one plus one by two और कहीं पर लिखा रहे एक पूर्णांक एक बटे दो, तो दोनों बिल्कुल इक्वल है, समझ रहे हैं ना, ठीक है। देखिएगा तो जब इस तरह एक बार आप लोग बनाकर देखिए, दस सेकंड का समय आपको हम देते हैं, ठीक है, बनाइए। चलिए ठीक है, अब देखिएगा इसका सॉल्यूशन करके देखते हैं। पहले वन प्लस वन बाई टू यानी एक पूर्णांक एक बटे दो, इसको सॉल्व करेंगे तो सर जी ये हो गया तीन बटे दो गुना वन प्लस वन बाई तीन, वन प्लस वन बाई थ्री यानी तीन एक कम तीन और एक।
चार बटे तीन, one plus one by four यानी चार एकम चार और एक पाँच बटे चार, पूर्णांक आता है ना तोड़ने, डॉट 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 करके चलिएगा, one plus one by N यानी इन दोनों को गुना करिएगा और इसको जोड़िएगा, तो सिंपल सी बात है यन गुने एक जो होगा वो यन हो जाएगा, यन गुने एक यन अब प्लस वन अब बटे यन, ठीक है। अब देखिएगा कि ये देखने में जितना डेंजर लग रहा होगा एक बार सिखा देंगे, याद रखिए। देखिए क्या ये तिरछा तिरछी कट रहे, क्या ये तिरछा तिरछी कट रहे? जब ऐसे ही काटते चलेंगे तो ये, क्योंकि डॉट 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 होने का मतलब है कि निरंतर वही प्रक्रिया जारी रहे, तो निरंतर ऐसे कटते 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 फाइनली नीचे वाला यन कट जाएगा, ऊपर एक बच गया my dear student N plus one और नीचे बच जाएगा टू, तो N plus one by two ये आपका जो हो गया करेक्ट आंसर। अगर ऐसे कटता तो एक यहां बचता और एक यहां बचता, ठीक है। आगे दो तीन क्वेश्चन इसके ऊपर हमने रखा है, आप सीखिए, इतना काफी है। ये टॉपिक नंबर आठ है, सत्ताईस टॉपिक में तो आपके मैथ के डर को हम भगा ही देंगे, और नहीं भागेगा भाई उसको जबरदस्ती पकड़ के कॉलर लेकर जाएंगे कि ठीक है कि भाई चलो तुम निकलो, अब हमारे गणित का डर जो है वो खत्म हो गया, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, फिर से एक उसी टाइप का क्वेश्चन है, इसको भी सॉल्व करिए, एकदम मैथ एकदम कवर हो जाएगा। ये one minus one by two यानी दो एक कम दो और यहाँ एक घटाना है। देखिए one minus one by two का मतलब हुआ कि इन दोनों को गुना करिए, दो एक कम दो और दो में से एक गया एक बटे दो, ठीक है ना। तो यहाँ पर हम सॉल्व करेंगे one minus one by two, तो ये हो जाएगा एक बटे दो। One minus one by three यानी तीन एक कम तीन, तीन में से एक गया दो बटे तीन, चार एक कम चार, चार में से एक गया तीन बटे चार, पाँच एक कम पाँच, पाँच में से एक गया चार बटे पाँच, और डॉट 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 एक्स गुने वन एक्स माइनस वन बटे एक्स। इस बार कौन सा कट रहा है? अच्छा इस बार ऐसे कट रहा है, ऐसे ऐसे ऐसे, तो ये ऐसे निरंतर कटते चलेगा तो ये x माइनस वन कट जाएगा, तो फाइनली ऊपर बचा वन और नीचे बचा x। ये इस प्रश्न का उत्तर है, बी नंबर ऑप्शन। भाई छुटकारा दे रहे हैं आपको, गणित के डर को भगा रहे हैं आपके अंदर से। मजबूरी है भगाना हमारा, नहीं हमारी मजबूरी है कि भाई आपके अंदर का डर को हम नहीं भगाएंगे तो कौन भगाएगा। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कमेंट करते हैं सर हमें गणित से डर लगता है। हमने बोला भाई कौन सा वो भूत है जो डर लगेगा, वो भगा देंगे उस डर को। और देखिए भगा ही रहे हैं आप लोग के लिए। चलिए अगला सवाल, फिर से वही टाइप, उसी टाइप का क्वेश्चन। चलिए एक वीडियो में तो 27 टॉपिक पॉसिबल नहीं है, तो कमेंट जरूर करिएगा नेक्स्ट सीरीज के लिए, आई मीन नेक्स्ट वीडियो के लिए कि सर कब आएगा। यहाँ देखिए दो एक कम दो, दो में से एक गया एक बटे दो, तीन एक कम तीन, तीन में से एक गया दो बटे तीन, चार एकम चार, चार में से एक गया तीन बटे चार, पाँच एकम पाँच, पाँच में से एक गया चार बटे पाँच, डॉट डॉट डॉट, उन्नीस एकम उन्नीस, उन्नीस में एक गया अट्ठारह बटे उन्नीस। करते चलिए, कौन सा कट रहा है, ऐसे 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 कटते जाएगा तो भाई अट्ठारह कट जाएगा, ऊपर एक बचा नीचे उन्नीस बचा, वन बाई नाइनटीन, पहला ही नंबर ऑप्शन है। नहीं, एकदम सल, एकदम शालीनता के साथ प्रश्नों को करिए, ठीक है। चलिए आठ टॉपिक आज के क्लास में हम रखते हैं, ठीक है। जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके कमेंट करिए। और इस बुक को अगर आप ये वीडियो अच्छा लगा, चाहते हैं कि ऐसे ऐसे सत्ताईस नहीं दो सौ, तीन सौ, चार सौ टॉपिक मुझे मिले जो हम बैठकर टाइप बाय टाइप, इसके अंदर जो है ना हर एक चैप्टर से लगभग अट्ठारह से बीस चैप्टर है, सारा टाइप बाय टाइप है, कोई भी ऐसे डायरेक्टली उठा के सौ क्वेश्चन दो क्वेश्चन नहीं है। आप इसको देखिएगा ना, देखिए हर एक क्वेश्चन देखिए लिख रहा है आपको टाइप, टाइप ट्वेंटी, टाइप नाइनटीन, टाइप एटीन, यानी हम इस बुक के अंदर जो हमने खुद से लिखा है ना, हर एक चैप्टर को टाइप बाय टाइप दिया है हमने। आ, लास्ट में आपको इसमें आंसर भी मिल जाएगा, देखिए इस तरह से, ठीक है, ये आपका आंसर की हो गया। तो भाई बहुत बेहतरीन ये बुक है, ये आंसर की है आपका लास्ट में, ठीक है ना। और इसका यूट्यूब पे भी सॉल्यूशन है, इसका एप्लीकेशन पर अगर आप संजीवनी बैच लेते हैं तो इस बुक का सॉल्यूशन मिलेगा आपको। देखिए टाइप सत्रह, कोई भी चैप्टर आप खोलिए, अब देखो कोई भी पेज हम लट देना, जो डब्बा बना हुआ है समझिएगा वो टाइप बाय टाइप है, टाइप बाय टाइप। देखिए कोई भी चैप्टर आप खोल दो, कोई भी चैप्टर देखो ये टाइप बाय टाइप, तो जितने टाइप उतने टॉपिक्स। और ऐसे ऐसे तो इस वीडियो में हम सत्ताईस टॉपिक बताएंगे। इस बुक के अंदर कम से कम मैंने गिना तो नहीं है, पर मुझे इतना भरोसा है चार सौ पाँच सौ टॉपिक तो कंफर्म होगा, ठीक है ना, क्योंकि दो सौ, दो हज़ार बुक पेज क्वेश्चन की किताब है। और खरीदना कितने में, एक सौ अस्सी, एक सौ नब्बे में आपके घर तक आ जाएगा फ्लिपकार्ट। एक सौ निन्यानवे वैसे दिखाता है, ऑफर हमेशा आते रहता है, दो तारीख को ऑफर है, लीजिएगा जरूर। और इसको पढ़िएगा ना, आपके गणित का डर खत्म हो, क्योंकि हमने बनाया है इस बुक को, ठीक है, लंबा एक्सपीरियंस है, छः सात सालों का बुक बन, ठीक है। और ऐसे ऐसे बहुत सारे बुक लॉन्च करने वाले हैं आपके लिए बहुत जल्द, ओके। तो इस बुक को तुरंत वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक करिए ना, लिंक मिल जाएगा आपको, ठीक है। नहीं तो फिर TRICKY MATH ब्रह्मास्त्र सर्च करिएगा, ओके, बाय बाय।